Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नज़र।
jharkhand में इस बार लोकसभा का चुनाव बेहद दिलचस्प हो सकता है। इसकी वजह है मुख्यमंत्री रहते हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी। झामुमो को भरोसा है कि उनके पक्ष में सहानुभूति की लहर है, खासकर ट्राइबल समाज से एकजुट समर्थन की आस है। इसको भुनाने के लिए पार्टी अप्रत्याशित फैसला ले सकती है। सूत्रों के मुताबिक मौजूदा राजनीतिक हालात को देखते हुए पार्टी का एक धड़ा चाहता है कि दुमका सीट से kalpanasoren को मैदान में उतारा जाना चाहिए ताकि सहानुभूति का फायदा उठाया जा सके। वहीं दूसरा धड़ा हेमंत सोरेन के पक्ष में है। सूत्रों के मुताबिक जेल में रहते हेमंत सोरेन के दुमका से ताल ठोकने पर पार्टी को माइलेज मिल सकता है। इसका असर दूसरे सीटों, खासकर ट्राइबल के लिए रिजर्व सीटों पर पड़ सकता है। इस पर लगातार आंतरिक मंथन चल रहा है, क्योंकि दुमका सीट से सोरेन परिवार की प्रतिष्ठा जुड़ी हुई है, क्योंकि 2019 के चुनाव में शिबू सोरेन जैसे कद्दावर नेता को हराकर भाजपा ने मानसिक रूप से बढ़त हासिल कर ली थी। अगर जेल में रहते हेमंत सोरेन चुनाव लड़ते हैं तो दुमका में भाजपा प्रत्याशी सुनील सोरेन की चुनौती बढ़ जाएगी। इस फैसले से झामुमो के दोनों हाथों में लड्डू रहेगा। जीतने पर पूरे राज्य में मैसेज जाएगा कि हेमंत सोरेन को साजिश के तहत परेशान किया जा रहा है और जनता का उनके साथ समर्थन है। वहीं हारने पर यह मैसेज दिया जाएगा कि हेमंत सोरेन आदिवासी हित में हर मोर्चा पर संघर्ष के लिए तैयार हैं। अगर हेमंत सोरेन दुमका से चुनाव लड़ते हैं तो उनकी पत्नी kalpanasoren को वोटरों से डायरेक्ट कनेक्ट करने में आसानी हो जाएगी। संथाल को साधने के अलावा jharkhand मुक्ति मोर्चा की नजर कोल्हान के सिंहभूम लोकसभा सीट पर है। कोल्हान में विधानसभा की कुल 14 सीटें हैं। 2009 में भाजपा 6 सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बनी थी। तब झामुमो के खाते में 4 सीटें गई थी। शेष 4 सीटों में आजसू, congress, जेवीएम और अन्य को एक-एक सीट मिली थी। लेकिन 2014 के विधानसभा चुनाव में कोल्हान की 14 सीटों में से 7 सीटों पर झामुमो ने जीत हासिल कर सबसे बड़ी पार्टी का तमगा ले लिया था। उस वक्त भाजपा को 5 सीट, आजसू को 1 और अन्य को 1 सीट मिला था। लेकिन 2019 के विधानसभा चुनाव में भाजपा का कोल्हान में खाता तक नहीं खुला। सीएम रहते रघुवर दास चुनाव हार गए। झामुमो ने 14 में से 11, congress ने 3 और 1 सीट पर निर्दलीय यानी सरयू रॉय की जीत हुई थी।
Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नज़र।